हम अपने रेटीना को स्वस्थ कैसे रखें? रेटीना हमारे आंख का सबसे महत्वपूर्ण और संवेदनशील भाग होता है, जो आंख के सबसे पीछे भाग में स्थित होता है। जब हमारी आंख किसी भी वस्तु को देखती है तो उस वस्तु का चित्र आंख के रेटीना में बनता है और हमारा दिमाग उस चित्र को आभास करता है। यदि हमारे आंख का रेटीना अच्छा होगा तो आंख की दृष्टि अच्छी होगी और यदि किसी कारण से रेटीना खराब हो जाता है तो आंख की दृष्टि भी अचानक कम हो सकती है। इसलिए हमारे रेटीना का स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है। अब हम देखते हैं कि हम अपने रेटीना को स्वस्थ कैसे रख सकें। विटामिन ए और सी से युक्त हरी साग सब्जी और फल फूल पर्याप्त मात्रा में खाएं, इससे आपका रेटीना स्वस्थ और मजबूत रहेगा। संतुलित और पौष्टिक आहार हमेशा करना चाहिए। यदि आप प्राणायाम और योग प्रतिदिन करते हैं तो आपका रेटीना हमेशा स्वस्थ और मजबूत रहेगा। आँख की सभी प्रकार की एक्सरसाइज प्रतिदिन करना चाहिए, इससे आपका रेटीना मजबूत हो जाएगा। सूर्य के प्रकाश में उपस्थित पराबैंगनी किरणें आपके रेटीना को खराब कर सकती हैं, इसलिए आंख में काला चश्मा लगा करके आपको अपने रेटीना की रक्षा करना चाहिए। स्मोकिंग और तंबाकू का सेवन कभी नहीं करना चाहिए। इनके सेवन करने से प्रत्यक्ष रूप से रेटीना खराब हो सकता है। वर्कशॉप में होने वाले बिल्डिंग की स्पार्किंग कभी नहीं देखना चाहिए, उससे रेटीना के जलने की संभावना बहुत अधिक होती है। यदि आपको डायबिटीज़ है तो अपने शुगर लेवल को कंट्रोल में रखें, क्योंकि डायबिटीज़ के कारण डायबिटिक रेटिनोपैथी हो सकती है, जिससे रेटीना में कई प्रकार की खराबियां आ सकती हैं। यदि आपको ब्लड प्रेशर रहता है तो ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में रखना चाहिए, क्योंकि ब्लड प्रेशर बढ़ जाने के कारण रेटीना में ब्लीडिंग हो सकती है और रेटीना खराब हो सकता है। अपनी आंखों की किसी भी प्रकार की चोट से बचाना चाहिए, क्योंकि चोट से हमारा रेटीना खराब हो सकता है। यदि आपको मोटा चश्मा लगता है तो आपका रेटीना कमज़ोर हो सकता है, इसलिए रेटीना डॉक्टर की सलाह है हमेशा लेते रहना चाहिए। आपको अपने रेटीना के प्रति संवेदनशील रहना चाहिए। जब भी कोई रेटीना की बीमारी से संबंधित लक्षण महसूस होते हैं तो तुरंत नेत्र विशेषज्ञ या रेटीना विशेषज्ञ की सलाह लेना चाहिए। यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों को शेयर करें। बहुत बहुत सा धन्यवाद।